हलो फिर्ण्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल मैं हूँ आईशा सिंग और आज हम बनाएंगे एक बहुत ही प्यारा सा वाल डैकॉर जिसके लिए सबसे पहले हम फ्लार बनाएंगे और उसके लिए मैंने कुछ सरकल ले लिये हैं 7-8 cm के और मैं उनको दिखाए गए तरीके से कट कर लोंगे इसको बनाना बहुत ही असान है और यह हमें बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के बनाने हैं आज का हमारा जो वाल डैकॉर है उसमें बहुत सारे फ्लार्स लगने वाले हैं और देखिए यह फ्लार्स बनने में कितना एजी है इन फ्लार्स को बनाना बहुत ये मैंने बहुत सारे छोटे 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 बना लिये हैं और देखे मैंने ये इसके बाद हम लेंगे निउस्पेपर जिसका हमें निउसपेपर बनाना है न्यूस पेपर ट्यूब बनाना बहुत ही असान है और ये भी हमें छोटे बड़े साइस के बहुत सारे बना लेने है तो देखिए ये हमारा पेपर ट्यूब बन गया है और ये मैंने बहुत सारे बना लिये है मैंने एक newspaper को first of all heart shape में cut कर लिया है जिसे कि हमें हमारे wall decor को heart shape देने में असानी हो मैं टूटो tubes को एक साथ paste करूँगे क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि अगर मैं दो tubes को एक साथ paste करती हूँ तो हमारा base ज्यादा strong बनेगा और यह long life रहेगा तो मैंने दिखाये गई तरीके से इने अरेंज कर लिया है मैंने इसको paste करके cut कर लिया है और हम इस पे black acrylic कलर कर लेंगे मैंने इन flowers पर भी हाप पर पेस्ट कर दिया है तो यह और भी beautiful हो गए है देखे कितने ही प्यारे लग रहे है अब तो यह और भी अच्छे लग रहे है और फिर उसके बाद मैं इस सारे flowers को अपने वो जो base है हट शेप का उस पर arrange कर लेंगे अब colors अपने according ले सकते है flowers के और ब्लीव मी फ्रेंड्स यह wall decor बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगने वाला है और इसको बनाना बहुत easy है हाला कि थोड़ा सा time लगता है क्योंकि flowers बहुत सारे बनाये थे मैंने क्योंकि मेरा तो थोड़ा big size का था अब small size का भी बना सकते हो और यह flowers paste करने के बाद मैंने बीच बीच में वो जो हमने punch machine से flowers बनाये थे वो भी paste किये थे उसके बाद तो यह बहुत बहुत beautiful लग रहा था आप इसको अपने bedroom में decor कर सकते हैं जहां चाहें वहाँ decor कर सकते हैं किसी को gift भी दे सकते हैं वैसे तो मैंने यह DIY वैलेंटाइन के लिए बनाया था बट मैंसे upload करने में थोड़ा लेट हो गई हूँ तो आप इसे किसी को gift भी कर सकते थे वैलेंटाइन डे पे बट कोई बात नहीं अब आप इसको अपने घर में decor कर सकते हो अभी भी आप किसी के anniversary पे इसको gift कर सकते हो आपको यह DIY कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक देकर जरूर जाईएगा अगर आप चाहते हैं कि आप future में भी मेरे DIY देखें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए औ और बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले मैं ऐसे ही different different DIY लाती रहूँगी तो देखिए friends हमारा ये DIY बनके तयार हो गया है देखिए इसका final look मैं इसको अपने bedroom में डेकर करने वाली हूँ जब मैं इसको डेकर करूँगी तो आपसे शेयर जरूर करूँगी मिलते हैं next video में एक नए idea के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर